अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिकमास की अमावस्या जब अधिकमास और सावन का मध्य भाग समझ लेना जब बहुत भ्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोग हो किड़नी लीवर जेसा रोग हो सरीर मैस्वरेसिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया पदलना पड़ेंगे का मर्द भरही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा भी कश्ट हो समझ रहा हुआ जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उससे जादा तुख तम्यंतियों राजननल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर भटका साप दस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझियेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चली गी वेभू चले गया राज चले गया भाई ने सब कुछ छोड़ा के रख लिया सरीर भी बेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है आर पुट नाथ के डसे से सरी अब उसके ध्यान के पत्नी तम्यंती ने कहा है पत्नी कह रही है पत्नी तम्यंती कह रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों और दम्यंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर के अराधना का इकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बुलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में तो लोटा हो जर से चलो तो जोटे के उपर लोटा हो डवल कब मंजील डवल कर देगा, कब तुमारी आय डवल कर देगा, कब तुमारी जित्गी के सुपर डवल कर देगा, पता ही है, पता नहीं चलिए और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में, पहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो, और शिव का मूल इस्मरण, शिरी शिवाय, नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव मादयों को धार चड़ा, तो यहाज, तुमारी अंति और नल ने नियब बना अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गए, निकलते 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 इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया, और मलमास आया, और वो मलमास, वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया, संजोग ऐसा बन गया, कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते, सावन के पंद्रा दिन इदर रे गए, पंद्रा दिन उदर रे गए, बीच में मलमास फसा था, इस अधिक मास का पूरा महिना निकला, अमावस्या का दिन आ गया, और इदर सावन लग रहा था, इदर अमावस्या पढ़ गए, और दूसरे दिन सावन के पंद्रा दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 32 को टीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिंदगी का सारा पुर्ण पुरा पुर्ण ज्मा चलो तुमलोग या otros में पुरी मेरते हो तो विराटी जाते हो गोरद पून जाते है ज्याते ऑप लोग आब एलग्रकिये तो वहाँ परह आवावश्य को मापो भंदारा चला तिक निया अपना कर बनार उसका कारन इनने कौन सी कथा सुन रखे कि खुए है कोई संकर भगता गया कोई शिब का उपासा का गया कोई शिबक का ओगण नरायन का विखाक प्रभढक है उसको कुछ खिला दो उसका मुझू ऩूठा कर दो आखिन कारण क्या बड़े-बड़े घरों में ब्रहमन को निमंतन दिया रहता है अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चालू सावन बापिस चालू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पानिसो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का पापिस मत्य का प्रारम का दिन पापिस हो जाता है जब अधिक मास पिराम होगा सावन पापिस चालू होगा उस दिन 33 कोटी देवता या शकंदर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब ख़दा देते हैं वेभग देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबना पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शु महाँ पुरान की कथा बाची ये पहले उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था ये रोड के जानवर भी निखा पुष्प पुष्प जानवर भी निकार पाष्प पुष्प, तुष्प, भूल बस अज राज़ा नल और तमिण। जा रहे थे उनको फूल नहीं मिले शिप जी को समध्पित करने के लिए कोई पुष्प नहीं मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि कि कुष्प दिए अपना प्रणा पुठाने के लिए तैयाद कि मिलन है इनको नहीं है तो लोग जादा आते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें संजोक से मतलब है जिस दिन अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सामचा लूए कम से कम संदे को रखना दा रभी कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उतिन कावड यात्रा का जल भरकर हमने सीहर से रखी 10 किलोमेटर यह आपको भी दिवेदाने आज जो जो किरी हो जो के पास समय हो और जिसने जिंदगी में एकमार कुवरेश्वर बांबा की कावड ना भरी ह जो वो 16 अगस दिन गुद्वार शाय गुद्वार बढ़ना चाहिए 16 अगस तो को सुबहा 9 वजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवर बहटारी को 10 किलोमेटर पुर्सी और से 10 किलोमेटर की दूरी बढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाप करते हुए तो हाथ म सुन्दर या तो तुम कंद्रे पकावड ले लो या हाथ में ले लो या पॉर्डर ले लो पावड़ को समगते हैं एक कनेर का पुष्प लेसे जो ये दमयांती और नल्की कथा करेंगे हैं खूल वश पूल वश अन्यास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ देया वश पुष्प चड़र यह देख है मारग से जाते और इस पुष्प पर ना पच्छी बेट रहा है ना पश 나올 इसको को जान रहा है कनेर का पुष्प समग था और यह उठा कर अस दमयांती ना पति नल को दिया नल weightageful समर्भित करा हुआ पुष्प निचे गिर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशोक सुन्दरी वाली जगह पर जाकर spider गया तब अशोक सुन्दरी ने देवादी ने जो महालें उसे कहा पिताजी इसने अविश्प मुझे दिया हुआ शिवकत स्वस्प जो मुझे पराप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ लोग से गर्सित श्रीव नल का ठीक हो गया और जो पुषकर में धन लिया था वो वापीस राजाणल को प्राप्त हो गया फीर सभडावान फीर बीबहुआ फीर कीड़ीवान हो गया फिर कीर्दीवान हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब दिया किसमें जंक के बोलो देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिकमास का महिना वो भी सावन का संजोग में जान नहीं आपाए अधिकमास की हमावस्या जब अधिकमास और सावन का मध्यभाद समझ लेना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किडिनी लीवर जैसा रोग हो सरीर में स्वरेसिस हो गया गुड़ने डाक्टर ने पढ़ दिया बदलना पड़ेंगे का मर्द भरे यह तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा भी कश्ट हो समझना हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नी आया होगा उससे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राज असी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्मी चली गई पती दर दर भटका साप दस लिया सरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्मी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्तर चलीगे, बेभाऊ चले गया, राज़ चले गया, भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया, सरीर मुइ बेकार है, सरीर मुइ काला पड़ा हुआ है, सरीर रहा है, तारबुर्ड नांगे डशे से सरीर भी बेकार हुआ है, अब उसके और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेट कर संकर किया राधन का इतनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जम के बोलो जरा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा गर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो टवल मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाये नमस्तो भ्यंबोलते हुए देवादिते मादयों को धार चड़ा तो ही आज तो लोटा तमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गए निकलते निकलते इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो तैसमें करते हैं मलमास हुघ लग पढ़ लग लगई और दूसरान सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के 1 सो Performance है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन 32 को दीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पून लिए पूरा पून है क्यों अभवा सबकाब जाते हो ना अमावस्या पूनन मान बंड़ा जाते हो बात के लिए करते हो इन्हें फुटा सूं डख Around कुछ खिला दो उसका मूझ उटा कर दो आखिन कारण के वल एक श्यू महापुराण की कथा कर रही है अमावस्या अधिक मास के 30 दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिस चलू सावन बापिस चलू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा में भी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पान्सो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारण का दिन वापिस हो जाता है जब अधिक मास ठिरांब होगा सावन वापिस चलू होगा उस दिन 33 कोटी देवृता हिया खहकंदर्व देउटा पिंतार स Hence from ुस जिन लुटाते हैं सम्खिदा बेभगो देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबनार बाबा पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शुँ अब रान की कथा बाची यह पहले है उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया या था यह रोड के चादा तर लोग यह कनेर का जो फूल है ना रोड के बीच में लगा देखे तो जानवर भी निकाता पशु भी निकाता जानवर भी निकाता जैरीला पुष्प भूल वस आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको फूल नहीं मिले शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधीकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन्द का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 को टी देवत अपना भड़ात रुटाने के लिए तैयाद है कि हम से लोग करें गुरुजी आपने सिहोर की जो कवड यातर रखी वो 16 अगस्त को रखी जिस दिन अधीकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है कम से कम स मेरे खलेगा कंईयर का खूल चड़ेगा उस दिन भाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा यंकि इसी को नहीं आहीं हो तो इन लोग आने वाले कावडियों को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंधा नहीं है वोसं दिन कावड यातरा का जल भर कर हम जिसने जिन्दगी में एकमार कुवरेश्वर बाबा की कावड़ ना भरी हो को सुला अगस्त दिन गुद्भार रखाए गुद्भार बढ़ना चाहिए सुला अगस्त दिन गुद्भार बढ़ना चाहिए गुद्भार बढ़ना चाहिए पुष्प चड़ेया आप उनको पुष्प ना मिला ना मिलने पाइज neue देखा और झाहिए जैते जैते ईस पुष्प पर ना पच्छी बेठ रहा है ना फच् doinरा तब इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा है पुष्प रहा है कानेर का पुष्प संबूक था लिए और उभगिनन ते पती नल को दिया नलने वो पुष्प दैवादिद्यव महा उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन एकिस कोटी देवता अपना भंडार अपना पुण मनुष्प को देते हैं इसलिए आज तुम पुण दीजिए सब देवता उने मिलका जब पुण दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बड़ा सरी लोग से गर्सित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया थ हो गया फिर वे बहुबान हो गया अब दिया किसमें जंक्य बोलो जड़ा देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हाए अधिक मास का महिना वो भी सावंता संजोग में ते जान नहीं आप आए अधिक मास की हमावस्या जब अधिक मास और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा कहोत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जेसा रोब हो किड़नी लीवर जेसा रोब हो सरीर मैस्वरे सिस हो गया गुटने डाक्टर ने पढ़ दिया पदलना पड़ेंगे का मर्दोख रही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी जिन्दगी का तुख हो कैसा विपकश्ट हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उससे जादा दुख तम्यंति और राजननल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप डस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की इस अब आपकी साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभव चले गया राजे चले गया भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया सबीर भी पेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है नागे डसे से सरीर भी दिकार हुआ अब उसके ध्यान के पत्मी तमयंती ने कहा बत्मी कह रही है पत्मी तमयंती कह रही है शिव की अराधना करते है दोनों चलों और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेट कर संकर किया राधन का इकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकस बना अब फिर निवेदन करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जब के बोलो जड़ा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा घर से चलो तो लोटे के ओपर लोटा हो डवल डवल कब मंजील डवल कर देगा कब तुमारी आए डवल कर देगा कब तुमारी जित्गी के सुप डवल कर देगा पता ही है फड़ाएगा पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रभेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिवका मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव मादेव को धार चड़ाएगा अधिकमास का पूरा महिना निकळा अमा वश्य का इन आ गया और और सावने जोरी शव्यातव धनलआ sağ था खचिवत मदुटं वहर धूर्ति आ धम व्यात्याव स्क देब Já Stephen लग रहा था इदर हम आवस्या पढ़ गई और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पापिस लग रहा हो उस दिन पेटिस को दीदेवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पून लिए पूरा पून है अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराची जाते हो तो और दन कौन जाता है जाते हो आप लोग अब रखिये तो वहाँ पूनीमा को बंढ़ा तो उसका कारण क्या है इंन्हें कोनसी कठा सुन रखी किमावस्य कुनिमा को बंढ़ा रता लोग रोग अमावस्य। अधिक मास के तीस दिन पूरे हो रहे हैं अमावस्या का दिन था दूसरे दिन सावन का महिना बापिश चालू सावन बापिश चालू होना था दोनों का जब संजोग होता है सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है विराम का दिन होता है आपको कथा मेरी पहले कहा महमान तुमारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं 200-500 रुपे बच चालू होगा उस दिन देतिस कोटी देवता या जगंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं समधदा देते हैं वेभग देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकरभगवान पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारबन्ना पर चाला है कोशिवल इक पुष्प पुष्प महा पुरान की अक्था बाति ही पेली पुसमें कानेर के पूल का भिधिर्ष्ण कर आया था यह तर बातिर लोग जातार अथा यह रोट पिछित है आद है पीच I 한 देखें अरे बोर्जा तो जमकें देखाए ना उसको पक्री भी निखाए पक्षी भी निखाए जानवर भी निखाए जहरी ला कनेर का फीला पुष्प भूल वस आज राजा नल और दम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समझपित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अधिकमास का विराम है अज दूसरे दिन सावन का पापिस मिलन है इनको नहीं ग गुरुजी अपने सिहोर की जो कवड यात्र रखी वो कि नुटति अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावनचाल है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते भूस्ते हमने कहामें लोगों से मतलब नहीं हमें संजोग से मतलब जिस दिन बाबा को जल चड़ेगा, कनेर का फूल चड़ेगा, उस दिन बाबा मेरा कुबर भंडारी कितना दे जाएगा, ये किसी को नहीं मालोगा, उतिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा, ये अंदाजा नहीं है, उतिन कावड या वजे सीवन कमया का जले कर बाबा कुवेर भटाने को 10 km पुर्सी और 10 km की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए दो हाथ में तुन दर या तुन कंदे पकावर ले लो या हाथ में ले लो या पॉल्टर ले लो बाबा को समढ़ती है एक कनेर नामिल नीजिय दिखा मार्गे से जटे जाते इस पुष्प पर ना पक्छी बैठ रहा है ना पशी या छाड़ा है ना कोई चान रहा है कनेर का पुष्प समूख था ढाख स talented उभती नेЗड़ी दे दे teh Young महादियों को समर्वित्स कर वा पुष्प नीचे किर गया नीचे गिरा तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक सुंदरी वाली जगह पर जाकर डिक गया तब अशुक सुंदरी ने देवा दिए जो महरे उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 23 को की देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्प को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलका जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला बढ़ा सरी रोग से गर्षित शरीर नल का फिर संफदावान फिर कीड दीवान हो गया अब विकिर दीवान हो गया अब दिया किसने जंग के बोलो देव दिवान बहादेव खाली ना जाता कोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो विसावन का संजोग में जान नहीं आपाई अधिक मास की अमावस्या और सावन का मद्यभाद समझ ले ना जड़ा बहुत ज्यान देने वाली बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो सरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा जेसा रोग हो किडिनी लीवर जैसा रोग हो सरीर मैशवरारेसी सो गया गुड़ने डाक्तर ने पढ़ दिया बदलना पड़ेंगे कमर, दुहर रही हूँ तकलीप यपसी भी तकलीप, कैसी भी ultरी के जिंदगी का दूक हो जितना दुख आपकी जिन्दगी में नहीं आया होगा उतसे जादा दुख तम्यंति और राज अनल के जीवन में आया राज असी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर-दर भटका साप दस लिया शरीर बेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की बाप की साधी होने लगी साधी होने के बाद भी बाबा ने करपा कर दी अब समझियेगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी बेभू चले गया राज चले गया भाई में में सब को छोड़ा कर दखिया सरी इस सल रहा स्रीर में बैपी ना पकत्म सबसारी नहीं कि अइन इनले गफारा करता है और क cape अधुक्र पत्म करदे तोनotechn क मादाै शिव दोनोट कर पतु है और दमयंती पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर के अराधना का इकनियम बना लिया रोज शिव के मंदिर में दो लोटा जलकास बना अब फिर निवे दंग करेंगे सारे दिन तुम बाकी के दिनों में जाओ सारी समस्या का हल जब जब के बोलो जड़ा एक लोटा पर सावन के महिने में दो लोटा तर से चलो तो लोटे के उपर लोटा हो डवल कब मंदिर कर देगा कब तुमारी आयए डवल कर देगा कब तुमारी जिंदकी के सुपर डवल कर देगा पता ही तर फड़ाए पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रवेश करो तो दोनों हाथ में पहली पर चड़ने से पहले तो हाथ में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाए नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव महादेव को धार चड़ाए तो यहाज तो दमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम ने पड़ा कि सालो निकल गया निकलते निकलते इनको ने मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 धी लग रहा था इधार अमावस्या पढ़ गए और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना पपिस लग रहा हो उस दिन अधिस को टी देवी देवता भगवान शंकर के मंदिर में खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पूर्ण करते हैं पूरा अच्छा चलो तुम लोग यहां मेनपुरी में रहते हो तो गिर्राची जाते हो गोवर्दन पुन कौन जाता है जाते हो आप लोग आप रखिये त कर देख्या पूर्ण करते हो कुछ फिला दो ऊसका मूझ उठ्टा कर दो आखिम कारन क्या है बड़े घरों में अपन्दी जी आजाना गोजन कर जाना कूर्ण कर जाना पूर्ण कर जाना कूर्णी मा कि दिन कथा कर जाना अ मावस्या पूनम कराइब कर रहे हैं तूसरे दिन सावन का महीना बापिश चलू, स्रावन बापिश चलू होना था, सावन के अधिक मास का जब संजोग होता है, विराम का दिन होता है, आपको कथा में भी पहले कहा, महमान तुम्हारे यहां रेते हैं जब तक बच्चों को कुछ नहीं देते हैं महमान जिस दिन जाते हैं दो सो पान सो रुपे बच्चों को दे जाते हैं अधिक मास का विराम का दिन और सावन का वापिस मत्य का प्रारम का दिन वापिस हो जाता है जब अधिक मास विराम होगा सावन पापिस चलू होगा उस दिन 33 कोटी देवता या छकंदर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब ख़दा देते हैं वेभभव देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारवन ना पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शु महाँ पुरान की कथा बाची ये पहले उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था ये रोड के जादा था लोग ये खनेर का फुल ना रोड के बीच में लगाए तो जानवर भी निखा पशु भी निखाए पशु भी निखाए पक्षी भी निखाए जानवर भी निखाए जाहरी ला कनेर का फीला पुष्प भूल वस्ट आज राजा नल और तम्यंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समझ पित करने के लिए कोई पुष्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अतिकमास का विराम है अज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं आपने सिहोर की जो कावड आतर रखी वो 16 अगस्त को रखी जिस दिन अधिकमास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते बहुसते हमने का में लोगों से मतलब नहीं हमें संजोक से मतल तरह जिस दिन आपको जल चड़े कारे का रखना की कितना देजाएगा यह किसी को नहीं माल हुझत है उर तिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उन को क्या मिलेंगा यह अंदाजा नहीं है उदिन में कावड यातरा का जल भर कर हमने सीहर से रखी 10 किल किरी हो जो के पास समय हो और जिसने जिन्दगी में एक मार कुवरेश्वर बाबा की कावड़ना भरी हो वो सुला अगस दिन गुद्वार अगस नो बजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवर भेटारी को 10 किलो मेटर कुर्सी और से 10 किलो मेटर की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन करते हुए नाम जाब करते हुए तो हाथ में सुन्दर या तो तुम कंद्ले पकावड ले लो हाथ में ले दो या पॉर्टर ले लो तावर को सब्सक्राइब करते हैं एक कनेर का पुष्प लिए से जो ये तमयंती और नल्की कथा करेंगे खूल वश्ट पूल वश्ट अन्यास मालूम नहीं है कि कनेर का पुष्प चड़ देया अब इनको पुष्प ना मिला पुष् पुष्प सम्मुक था और उठा तर उस दमयंती नपने पती नल को दिया नल ने वह पुष्प देवदिध्यों महादेव को समर्बित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया नीचे गिरा तो वह गिरता हुआ पुष्प अशुक सुन्दरी वाली जगा पर जाकर डिक गया सवशुक सुन्दरी ने देवादी जो महले उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं ये पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था ये स्थान देवी का हस्त कमल है आज का दिन 33 कोटी देवता अपना भंडार अपना पुन्य मनुष्य को देते हैं इसलिए आज तुम पुन्य दीजिए सब देवतावने मिलकर जब पुन्य दिया नल का सड़ता हुआ शरीर काला पड़ा सरी लोग से गरसित शरीर नल का ठीक हो गया और जो पुष्कर ने धन लिया था वो बापिस राजा नल को प्राप्त हो गया फि अब या किसमें जंग के बोलो जिरा देव अधिरेव महादेव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे अधिक मास का महिना वो भी सावंता संजोग में जान नहीं आप है अधिक मास की हमावस्या जब अधिक मास पूनों और सावन का मद्यभाद समझ लेना जड़ा कहोत ज्यान देने वाजी बात है राजा नल का गया हुआ धन पापिस मिला राजा नल की काया जो काली पड़ गई थी कारपोर्ट नाग के डसने से जो शरीर विगड़ गया था कैंसर जैसा रोग हो किड़नी लीवर जैसा रोग हो सरीर में स्वरेसी सो गया गुटने डाक्टर ने पहते दिया बदलना पड़ेंगे का मर्दुख रही हो तकलीप केसी भी तकलीप केसी भी चिंद्धी का जितना दुख आपकी जिंदगी में नी आया होगा उससे जादा दुख तमयंति और राज अनल के जीवन में आया राजसी ठाट भाई ने छोड़ा लिया पत्नी चली गई पती दर दर बटका साप डस लिया सरीर वेकार हो गया सड़ता रहा काला पड़ गया पत्नी की अब समझीएगा जिसके पास से पूरी सत्ता चलीगी वेभाउ चले गया राज चले गया भाई ने सब को छोड़ा के रख लिया सरीर भी पेकार है सरीर भी काला पड़ा हुआ है सड़ रहा है और पूर्ट नाथ के डसे से सरीर भी निकार अब उसके ध्यान के पत्नी तम्य म्यूंति कर रही है शिव की अराधना करते हैं दोनों चलों ओमार दम्यूंति पत्नी ने अपने पती के साथ बेटकर संकर के अराधना का एक नियम बना लिए रोज शिव के मन्दिर में तो लोटा जलकस पनाव फिर निविदन करेंगे सारे दिन तुम बकी के दिनों में ज पर सावन के महिने में दो लोटा हूँ घर से चलो तो दोटे के ओपर लोटा हो डवल डवल कब मनजील डवल कर देगा कब तुमारी आय डवल कर देगा कब तुमारी जिद्गी के सुप डवल कर देगा पता ही है खड़ाए पता नहीं चलेगा और मंदिर में जैसे ही प्रभेश करो तो दोनों हाथ में तेहली पर चड़ने से पहले तो हांक में कलशो और शिव का मूल इस्मरण शिरी शिवाय नमस्तो भ्यम बोलते हुए देवादी देव मादयों को धार चड़ाए तो ही आज तो दोनों तमयंति और नल ने नियब बना गया अब इनको मालूम नहीं पड़ा कि सालो निकल गया निकलते निकलते इनको नहीं मालूम पड़ा कि मलमास आ गया और मलमास आया और वो मलमास वो अधिक मास सावन के महिने में आ गया संजोग ऐसा बन गया कि मलमास पूरा धीरे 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 करते करते सावन के पंद्रा दिन इदर रे गए पंद्रा दिन उदर रे गए बीच में मलमास फसा था इस अधिक मास का पूरा महिना निकला अमावस्या का दिन आ गया और इधर सावन लग रहा था इधर हमा वस्या पड़ गई और दूसरे दिन सावन के 15 दिन पढ़ना थे शिव के दिन पढ़ना थे और सास्त्र करता है अधिक मास का आखरी दिन और सावन का महिना बबिस लग रहा हो उस दिन 32 को टीदेवी देवता भगाणशंकर के मंदिर मे खड़े होकर अपनी जिन्दगी का सारा पुन लिए पूरा पुन है अच्छा चलो तुम लोग या मेनपूरी में रहते हो तो गिराजी जाते हो गोरदन कुन जाता है जाते हो आप लोग अब रखिये तो वहापर अमावस्या फूनिमा को लोग भंडारा चलाते हैं चलाते है इन्दे कौनसी कठा सुन्डा रखि क्या है कोई शिव का उपासा का गभिया ऊंगरतानी का और करेक्ड करण़े मे बड़े घरों में ब्रहमन को लिम लिमनतरं भंदिआये ता है हैider मावस्या के अफंडी जी आजाना भोजन कर जाना ुर्णीमाखी जाना भोजन कर जाना क्था कर रहे हैं अमावस्या का दिन दूसरे दिन सावन का महिना बापिश्य चलुक तोनों का यह रहना हुआ कथा में पहले करता है विरान का लिरान को चाइसावन कुछ चेकर के लिफैद जाता है जब अधिक मास विराम होगा सावन पापिस चालू होगा उस दिन 33 कोटी देवता या उच्छकंधर्व देवता पिंतर सब उस दिन लुटाते हैं सब ख़दा देते हैं वेभभव देते हैं और उस दिन भूल से भी अगर एक कनेर का भूल संकर भगवार पर चड़ जाता है तो जिंदगी का सारा बन्ना पर जाता है एक पुष्प कनेर देखा है अंच पुष्प शु महाँ पुरान की कथा बाची यह पहले उसमें कनेर के फूल का भी दर्शन कराया था ये रोड के जादा तर लोग ये खनेर का फूल ना रोड के बीच में लगा देखेंगें तो जानवर भी निकाता पशु भी निकाता पक्षी निकाता जहरी लाजता होता है पीले कलर का होता है लंबा काम भी कुछ नहीं आता जानवर भी निकाता है पीला भूल बस आज राजा नल और तमयंती जा रहे थे उनको भूल नहीं मिले शिप जी को समध्बित करने के लिए कोई पुश्प ना मिला इनको अंदाजा नहीं है कि आज अतिकमास का विराम है आज दूसरे दिन सावन का बापिस मिलन है इनको नहीं ग्याद था कि 33 को टीदेऊ था अपना भट्डार हुटाने के लिए तैयाद है हुआ है अब से लोग करें गुरुजी आपने सिहोर की जो कवर्यातर रखी वो शोला अगस्त पो रखी जिस दिन अधिक मास का विराम है और दूसरे दिन वापिस सावन चालू है कम से कम संडे को रखना था रविवार को रखना था तो लोग जादा आते हैं हमने का में लोग उस दिन लोग आने वाले कावडियां को कितना खिलाएंगे और उनको क्या मिलेगा यह अंदाजा नहीं है उस दिन कावड यात्रा का जल भर कर हमने सिहोर से रखी 10 किलो मेटर यह आपको भी दिवेदान है जो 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 फिरी हो जो उसके पास समय हो और जिसने जिन्दगी मे अगर कुवरेश्वर बाबा की कावड ना भरी हो वो 16 अगस दिन गुद्वार साइद गुद्वार बढ़ना चाहिए 16 अगस तो कुषभा 9 वजे सीवन कमया का जल लेकर बाबा कुवर भेहटारी को 10 किलो मेटर पूर सी 10 किलो मेटर की दूरी पढ़ती है बाबा का बजन क कि अगर कि का आखंग मालूम नहीं कि करें पुष्पचड़ डぇा अब आपको बुष्पना मिला है इंधु ना मिल ना मिलने पाद będą ने देखा मारग से जाते को पच्ची बेट रहा है ना पशू बेट रहा है ना इसको कोई खा रहा है ना कोई चान रहा, कुष्प पने म पुष्प संबुक था जिए और उठा कर उस दम्यंतिन अपने पती नल को दिया नल ने वो पुष्प देव अधिद्यों महादेव को समर्बित करा हुआ पुष्प नीचे गिर गया तो वो गिरता हुआ पुष्प अशुक संदरी वाली जगह पर जाकर टिक गया तब अशुक संदरी ने देवा दिए जो महादे उसे कहा पिता जी इसने पुष्प मुझे दिया है शिव करते हैं यह पुष्प जो मुझे प्राप्त हुआ था मैंने तुझे दिया था यह में नल का सड़ता हुआ स्री ¿काला पड़ा सरी रोग से रसी ठीड हो गया और बश्करा नंघन लिया था वह नग प्राफ्ण हो गया कि पके एक पीर किरतिवान हो गया फिर भी भाफ्ण हो गया अप्या किसने हैं जंक के बोलो जिरा देव दिरेव महा देव खाली ना जाता पोई दर से तुम्हारे झाली नाता भाली नाता मुष झाली challenging me जए अने जड़ हैं ज़जित के अना तुम्हारे से भक्राश right एस तुम्हार रहु dedicate दिरे की ज़िए的 लेद scorश आव चाली रहशी का इस्टीद कराशने लितांफ दिरेव का उने थंग